हाय गाइस, मेरा नाम है जतिन अग्रवाल। आप जुड़ चुके हैं thebullofdalalstreet channel के साथ। एंड जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था लास्ट वीक, हम एक एक करके अलग अलग इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज कंपनीज का बिजनेस एनालिसिस करने वाले हैं इस चैनल के ऊपर। एंड आज हम पहली कंपनी लेने वाले हैं जिसका नाम है cyient DLM। अब सबसे पहली चीज़ मैं बता दूं, अगर आपने EMS के ऊपर मेरा सेक्टोरल एनालिसिस नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि सेक्टर को हम वापस डिस्कस नहीं करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम इस बिजनेस को, इस कंपनी को ही समझने वाले हैं। तो पहले उस वीडियो को देखें और फिर इस you know business analysis, company analysis को ढंग से देखें, ताकि आपको समझ आ सके कि इस कंपनी में आखिर आपको करना क्या है और ये कंपनी भी आखिर क्या करती है, किस तरीके से करती है, किस चीज़ पे नज़र होनी चाहिए, किस पे नहीं होनी चाहिए। तो वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको तभी समझ आएंगी जब आपके पास एक बेस होगा, और वो बेस कहाँ से आएगा? पिछली सेक्टोरल एनालिसिस वीडियो से, जो आप लोगों के लिए आ चुकी है पहले ही चैनल के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं इस बिजनेस एनालिसिस को। अब cyient DLM से हमें पता चल जाता है सबसे पहली चीज़ कि इसके प्रमोटर है cyient लिमिटेड, जो कि एक लिस्टेड कंपनी है मार्केट के अंदर। ये कंपनी स्टार्ट हुई थी जून थर्टीएथ 1993 को। एंड अगर हम देखें cyient DLM, जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज की कंपनी है, तो ये जो EMS की वैल्यू चेन है उसके अंदर हर जगह पे काम करती है और ये अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ को केटर करती है। तो इंडस्ट्रीज़ क्या हो गई, जैसे Aerospace and Defence होती है, आपकी मेडिकल टेक्नोलॉजी हो गई, इंडस्ट्रियल सॉल्यूशंस हो गए, तो ये हर इंडस्ट्री के अंदर ही काम कर रही है। And again this is you know leading provider of solutions, of services to global OEMs। अब cyient DLM का बहुत ज़्यादा फोकस है लो वॉल्यूम हाई मिक्स पे, LVHM। इसका मतलब क्या है कि ये ऐसी जगहों पे ज़्यादा फोकस करते हैं या ऐसे ऑर्डर बुक इनकी ज़्यादा है जिसके अंदर स्पेशलाइजेशन चाहिए, जिसके अंदर अच्छी क्वालिटी चाहिए। तो कहीं ना कहीं आप देखोगे अगर ऐसी जगहों पे कंपनी फोकस करेगी तो ये अपने मार्जिन्स इंप्रूव कर सकेगी। एंड ये बहुत ही बड़ा रीज़न है इस कंपनी का कि लो वॉल्यूम हाई मिक्स पे ये फोकस कर रहे हैं, बिकॉज मार्जिन्स, अगर आप लोगों को ध्यान होगा, EMS companies के काफ़ी कम रहते हैं। मार्जिन्स पे हम और बात करेंगे इस कंपनी की भी, बट ये मैं आपको एक कंपनी ओवरव्यू जो देना चाहता था वो मैंने आपको दे दिया है। अब यहाँ पे आगे बिजनेस समझने से पहले और इन डेप्थ जाने से पहले एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, एक क्विज है मैं कहूँगा, cyient DLM। अब इसके अंदर DLM क्या है वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताओ तो जाने कि आप लोगों ने खुद से भी कुछ इस बिजनेस के बारे में पढ़ा है या नहीं पढ़ा, बिकॉज कहीं तो सोचा होगा ना, कभी तो सोचा होगा कि cyient DLM का क्या मतलब है, DLM क्या है। तो DLM क्या है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। एंड you know अगर आप लोग नहीं बता पाते तो within two three days I will be over there giving you the correct answer. अब गाइज हम समझते हैं इस कंपनी का बिजनेस क्या है। तो EMS के अंदर जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया कि कंप्लीटली पूरी वैल्यू चेन के अंदर ये घुसे हुए हैं।
अब EMS कंपनी सर्विसेज क्या क्या प्रोवाइड करती है, वो वैल्यू चेन क्या है। तो पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था जब हमने EMS की बात करी थी कि किस तरीके से यहाँ पे अलग-अलग सर्विसेज हैं, जैसे प्रोडक्ट डिज़ाइन, प्रोडक्ट की प्रोटोटाइपिंग होती है, उनकी टेस्टिंग होती है, बॉक्स असेंबली होती है, मैन्युफैक्चरिंग होती है, रिपेयर्स की सर्विसेज प्रोवाइड करनी होती है। तो ये कंपनी इन सारी ही चीज़ों के अंदर अपनी इंडस्ट्री के अंदर, अपनी जो इंडस्ट्रीज हैं उनके अंदर है। एंड अगेन धीरे धीरे हम देख रहे हैं कि इस कंपनी का फोकस और ज़्यादा बढ़ता जा रहा है उन चीज़ों में जिसके अंदर ये डिज़ाइनिंग खुद से करें। तो अब वो क्या हो रहा है या वो कैसे हो रहा है वो समझ लेते हैं। तो अगर कोई भी बिजनेस इनके पास आता है तो दो में डिवाइड कर सकते हो आप। एक है बिल्ड टू प्रिंट यानी कि B to P. B to P का क्या मतलब है पहले वो समझ लेते हैं। बी टू पी का मतलब है कि मान लो मैं गया इनके पास और मैंने कहा देखो ये मेरे पास डिज़ाइन है, इसको आप मैन्युफैक्चर कर दो क्योंकि मेरे को ये प्रोडक्ट चाहिए। तो ये लोग फिर वो इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर देंगे। दूसरा इनके पास जो है ना एरिया वो है बिल्ड टू स्पेसिफिकेशन का, यानी कि बी टू एस। अब इसके अंदर डिज़ाइन ये लोग ही करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग ये करेंगे, प्रोटोटाइपिंग सब इनकी हेडेक है, राइट। तो इनके पास अब जैसे मैं जाऊंगा, मैं कहूँगा देखो मेरे पास प्रोडक्ट का डिज़ाइन तो नहीं है, बट मेरे को पता है कि मुझे क्या-क्या चीज़ें चाहिए, तो मैं अपनी रिक्वायरमेंट्स बताऊंगा, ये लोग फिर उस प्रोडक्ट को डिज़ाइन करेंगे एंड उसके बाद आप देखोगे कि ये एक प्रोडक्ट निकालेंगे जो मैं मार्केट में आगे बेच सकता हूँ। बट द थिंग इज कि क्योंकि ये लोग डिज़ाइन कर रहे हैं तो उसके अंदर इनके मार्जिन्स बेटर हो जाते हैं, और मार्जिन्स बेटर होने बहुत ज़्यादा अगेन ज़रूरी है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विस कंपनी के लिए। मैं बार-बार ये चीज़ बोल रहा हूँ और हर वीडियो में बोलूँगा, हर businessanalysis में बोलूँगा, जब तक आप लोगों को रट नहीं जाएगी, ये मैं पहले बता रहा हूँ। अब अगर ये लोग बी टू एस में ज़्यादा काम कर रहे हैं, यानी कि बिल्ड टू स्पेसिफिकेशन में ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो ये एक्ट करते हैं लाइक एन ODM। ODM की फुल फॉर्म होपफुली आप लोगों को याद होगी, पिछली वीडियो अगर आपने देखी है, नहीं देखी तो पहले जाके देख लो। ODM की फुल फॉर्म है ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चरर। अब अगर आप एक ODM प्लेयर हो तो फिर आपके मार्जिन्स इंप्रूव हो जाते हैं, क्योंकि डिज़ाइन का जो IP है, डिज़ाइन के जो राइट्स हैं, डिज़ाइन के जो पेटेंट्स हैं, वो आपके पास हैं, और इसी वजह से आती है कस्टमर स्टिकीनेस। तो अगर हम इनके कंज्यूमर्स देखें, इनके कस्टमर्स देखें, तो हम जानेंगे कि जो एवरेज रिलेशनशिप का इनका पीरियड है अपने कस्टमर के साथ वो है 11 साल का, जो कि बहुत ही सॉलिड है, बहुत ही अच्छा है। इनके बड़े-बड़े कस्टमर्स हैं like ABB, Honeywell, then you have Bell, Bharat Electronics. तो अलग-अलग कस्टमर्स हैं इनके पास, कई कस्टमर्स हैं। एंड अगेन जो इनकी कस्टमर स्टिकीनेस है वो यहाँ पे अच्छी खासी चलती है। इस कंपनी की 3 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज भी हैं, मैसूरू में, बेंगलुरु में एंड हैदराबाद के अंदर। अब गाइस हमने समझ लिया इंडस्ट्री क्या है, हमने समझ लिया कि you know business किस हिसाब से है, चीज़ें क्या क्या कर रहे हैं, एक तरीके से हमें ऊपर से आइडिया लग गया है। बट अब जो एक्चुअली सोल्यूशंस प्रोवाइड हो रहे हैं ना, तो वो क्या-क्या सोल्यूशंस हैं जो प्रोवाइड हो रहे हैं, हमने ये भी देखो समझ लिया कि बिल्ड टू प्रिंट है, बिल्ड टू स्पेसिफिकेशन है, बट एक्चुअली प्रोडक्ट्स क्या आ रहे हैं बाहर, एक्चुअली सोल्यूशंस क्या हैं जो ये प्रोवाइड करते हैं अपनी इंडस्ट्रीज के अंदर। तो सबसे पहला है PCBA, printed circuit boards assembly. अब ये बहुत ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि जो प्रिंटेड सर्किट बोर्ड्स होते हैं उनकी असेंबली करनी होती है, तो वो पहला चीज़ हो गई।
सेकेंड है इनका जो डिवीजन हो जाता है वो है केबल हार्नेस का। अब इसके अंदर भी देखो बहुत ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी ये चीज़ भी कि जो केबल्स एंड वायर्स होती है उसकी असेंबली करनी होती है, तो वो सारा काम ये देखते हैं। तीसरा जो सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं वो है बॉक्स बिल्ड का। अब ये टर्म बॉक्स बिल्ड आपको बहुत सुनाई देगी, हम जब फ्यूचर बिजनेस वीडियोस भी करेंगे उसके अंदर भी सुनाई देगी। बॉक्स बिल्ड का क्या मतलब है वो समझ लेते हैं। तो जब भी आप कोई सर्किट you know बना रहे हो या आपको कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक्स बनाने हैं तो उसका एक एनक्लोजर बनाना होता है। तो वो जब आप एनक्लोजर बनाते हो उसके अंदर फिर आप अपना जो सर्किट बोर्ड है उसको असेंबल करते हो, उसके बाद आप अपनी केबल्स वायर्स ये सब लगाते हो, तो वो जो एनक्लोजर है उसको या फिर उसको जो एक फिनिश प्रोडक्ट्स आप बनाते हो उसको हम कहते हैं बॉक्स बिल्ड। और ये फिर बाकी डिवाइसेस में लगता है ताकि you know वो ढंग से काम कर सके। तो बॉक्स बिल्ड सिंपल भी हो सकते हैं और कॉम्प्लेक्स भी हो सकते हैं, तो बॉक्स बिल्ड्स में भी ये सोल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं। सो हमने समझ लिया बहुत ही ईजीली कि तीन सोल्यूशंस मेनली प्रोवाइड कर रही है company. Of course they have value added services और बाकी चीज़ें भी हैं, बट तीन जो मेन सोल्यूशन से प्रोवाइड करते हैं वो हमें समझ आ गए हैं, PCBA, cable harnesses and box builds. अब यही जो तीन इनके मेन सोल्यूशंस हैं, इसको ये बी टू पी या बी टू एस में डिवाइड कर रहे होते हैं depending upon the customer requirements, क्योंकि वही सामने से आके बताएगा भैया डिजाइन उनके पास है या नहीं है। अगर लेकिन बी टू एस में आता है कोई कस्टमर इनके पास, यानी कि बिल्ड टू स्पेसिफिकेशन में, तो डिजाइन ये खुद से बता रहे हैं, वहाँ पे कर रहे हैं, तो इसीलिए ये एक्ट करते हैं एज एन ओडीएम प्लेयर। ये चीज़ मैं आपको रटवा के छोड़ूंगा और ये सारी वीडियोस में रटवाऊंगा बैठ के, जब तक आप कमेंट्स में लिखना शुरू नहीं कर दोगे कि the difference between ODM and contract manufacturing is very very clear with all of you. अब गाइस हम बात कर लेते हैं इनके फाइनेंशियल्स की, because financials are also very very important in any business video. तो इनका जो रेवेन्यू था एफ वाई ट्वेंटी थ्री एंडिंग का वो था 832 करोड़ के अराउंड का, और उस पर जो पैट आया था वो ऑलमोस्ट 32 करोड़ का था। यहां से आपको पता चलता है कि जो इसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का मार्जिन है वो है सिर्फ और सिर्फ 3.8% का। एंड ये चीज को मैं और भी डिस्कस करूंगा आगे, but PAT margin in businesses में इन जनरल हमने देखा है कि कम ही होता है, इसलिए मार्जिन पे फोकस करना जरूरी है, इसलिए इन लोगों को मार्जिन इंप्रूव करने जरूरी है फ्यूचर में गोइंग अहेड। अब हम अगर रेवेन्यू की ज्योग्राफिकल वाइज ब्रेकअप करते हैं तो इंडिया से 40% रेवेन्यू है और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड से इसको 60% रेवेन्यू आ रहा है। अब क्योंकि हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि अलग-अलग इंडस्ट्रीज में ये हैं, तो वहाँ का भी रेवेन्यू स्प्लिट एक बार देख लेते हैं। तो इनका 832 करोड़ का जो रेवेन्यू था एफ वाई ट्वेंटी थ्री एंडिंग का, उसको हम समझ लेते हैं कि कैसे कैसे स्प्लिट हुआ है। सो Aerospace में है 20.04%, डिफेंस में 37.64%, मेडिकल टेक्नोलॉजी 16.26%, इंडस्ट्रियल में है 25.08% एंड बाकी की जगहों से जो आता है छोटा मोटा वो है 0.99%, यानी कि लगभग 1%। अब इसके अंदर जो मेरे को बेस्ट चीज़ लगी वो है कि Aerospace और डिफेंस से इस समय बहुत अच्छी ऑर्डर बुक है इनकी, वहाँ से बहुत अच्छा रेवेन्यू आ रहा है एंड ये बहुत ज़रूरी है because इस समय ये इंडस्ट्री भी टेलविंड्स में है। तो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज की कंपनीज को तो टेलविंड लगी हुई है ही कहीं ना कहीं से, बट Aerospace एंड डिफेंस में भी बहुत अच्छी टेलविंड्स हैं, गवर्नमेंट का बहुत अच्छा पुश है एंड यहाँ से अगर बिजनेस ज़्यादा है आपका तो मार्केट बेटर वैल्यूएशन दे सकता है आपको। सो गाइस हमने इस कंपनी का ओवरव्यू देख लिया, हमने इसका बिजनेस देख लिया, फाइनेंशियल्स देख लिए। अब इसके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स और वीकनेसेस की बात कर लेते हैं।
सबसे पहले बात कर लेते हैं वीकनेस की, क्योंकि वो एक बहुत ही क्रूशियल चीज़ है जो कि है आपके मार्जिन्स। तो इन बिजनेसेस में देखो मार्जिन्स हमेशा ही कम रहते हैं, तो इसलिए मैं कहता हूं कि जब भी आप कोई भी EMS कंपनी को प्ले करें तो एक स्टॉप लॉस लेके चलें अपने चार्ट्स पे, ताकि you know अगर कुछ भी गड़बड़ हो तो आप इससे एग्जिट कर सकें। अब ये चार्ट आपको कहाँ मिलेगा? चार्ट आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, जो कि फ्री है सब लोगों के लिए ज्वाइन करने के लिए। चार्ट मैं वहाँ पे पोस्ट कर दूंगा। सो, ये सबसे पहली चीज़, सबसे बड़ी वीकनेस हो जाती है। अभी इंडस्ट्री में टेलविंड्स हैं, अच्छा हो रहा है सब कुछ, अच्छा लग रहा है सब कुछ, बट जिस दिन टेलविंड्स गायब होंगे, मार्जिन्स है नहीं कि बिजनेस सस्टेन हो सके ढंग से, और वहाँ पे आपको प्रेशर आता हुआ प्रॉपर दिखेगा और तब आपको करेक्शन आती हुई भी दिखेगी यहाँ पे। अब गाइस हम बात कर लेते हैं इनकी स्ट्रेंथ की, या फिर जो की क्रूशियल पॉइंट्स हैं जिन पे आपको नजर रखनी है गोइंग फॉरवर्ड। तो एक चीज़ जो है कि बी टू एस पे आपको फोकस करना है कि किस तरीके से बिल्ड टू स्पेसिफिकेशन का बिजनेस बढ़ रहा है इन लोगों का, ताकि ये मार्जिन अपने इंप्रूव कर सकें। सेकंड है कि इनका जो Aerospace और डिफेंस पे एक्सपोजर है वो मुझे बड़ा पसंद आता है, बिकॉज ऑफ कोर्स वहाँ पे टेलविंड्स है, मार्केट वहाँ पे बेटर रिवॉर्ड कर रही है। Similar companies in similar businesses are doing very well अगर वो Aerospace और डिफेंस को केटर कर रहे हैं तो। फिर हम देखते हैं कि कस्टमर स्टिकीनेस इनके पास है, जो कि मैं कहूँगा सारी इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज कंपनीज के पास है, अगर वो अच्छे से बिजनेस कर रही हैं अपना, एंड हमारे पास इंडस्ट्री टेलविंड्स हो जाते हैं। तो यहाँ पे कई सारे you know बड़े बड़े अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं जिनके वजह से आपको इस बिजनेस पर रखनी चाहिए नज़र। हालांकि जो बहुत बड़ी वीकनेस है किसी भी EMS कंपनी के अंदर, वो मुझे लगती है उनके मार्जिन्स को लेके, एंड यहाँ पे भी कोई एक्सेप्शन नहीं है। Cyient DLM के अंदर भी मुझे लगता है कि मार्जिन्स थोड़े वीक हैं। So guys, that would be it for this video. I have covered everything in this video. मैंने आपको बहुत ढंग से इस कंपनी का बिजनेस समझा दिया है, इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात कर ली है, कंपनी का ओवरव्यू हो गया है, स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस मुझे क्या लग रही हैं वो बता दिया है, और चार्ट आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल ही जाएगा। तो कहीं ना कहीं एक कंप्लीट एनालिसिस हो गया है। होपफुली आप लोगों को समझ आ गया होगा कि Cyient DLM एक्चुअली करती क्या है और आप लोग इस कंपनी को कैसे परख सकते हैं। ऑल्सो अगर आप लोगों ने अब तक नहीं देखी है EMS sector पे मेरा जो सेक्टोरल एनालिसिस है उसको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उससे आपको पूरी इंडस्ट्री समझ आ जाएगी, इंडस्ट्री समझ आ जाएगी तो कंपनीज तो समझ आ ही जाएंगी। So that is it for this video. Next week एक और EMS कंपनी के साथ मैं आप लोगों के साथ जुड़ूंगा, और भी बहुत सारी कंपनीज लाइंड अप है। यहाँ पे आप लोगों के अगले तीन महीने में बिजनेसेस बहुत ज़्यादा डिस्कस होने वाले हैं। So stay connected with the Bull of Dalal Street YouTube channel. I will be seeing you in the next one. Bye bye and जय हिंद।